हमारी चोटी सरदार्नी याने के महर का खयाल तो इस हालत में इस अपसरा को रखना ही होगा ना, हम उसके पास जा रहे हैं, आप फिर चलिए मेर शादी से पहले किसी से प्यार होना गुना नहीं है लेकिन ये जो तुम कर रही होना वो गुना है तुम्हारे पास सिरफ वही रास्ते हैं इस बच्चे को गिरा दो सौरी दी, मैं अपना बच्चा बॉट नहीं करने वाली तो फिर मेरे भाई सर अपो छोको हरलीन का घुसा मेर की बेबसी परम के आसू घर में कलेश करस की सीरिल छोटी सरदार्नी में आज ननन्द अपनी भावी मेर को कर रही है टॉर्चर असल में हरलीन के हाथ लगी है मेर की प्रेग्नेंसी रिपोर्ट जिससे उसे पता चल गया है कि मेर की कोक में पल रहा बच्चा सरब जीत का नहीं है और इस बात से हरलीन काफी दुखी है और वो मेर पर बच्चा गिराने का दबाव डाल रही है मैं तुझे मास करने के लिए तयार हूँ लेकि नेक शर्ड तू बस इस बच्चे को गिरवा दे और जिंदगी में कभी किसी से इस बारे में बिक्र भी ही करने बस तू इस बच्चे को गिरवा दे बैहरलीन की जिद के आगे महर बेबस होने लगी है पर आखिर में उसने हरलीन को मना कर ही दिया और साफ कह दिया कि वो अपना बच्चा नहीं गिराएगी और ये सुनकर बढ़क उठा हरलीन का गुस्सा इस बच्चे को गिरवा दे महर हम आपकी हिम्मत की दाथ देते हैं जो आप अपने कोक में पल रहे बच्चे को बचाने के लिए मजबूती से डटी है एक तरफ हरलीन ने महर का दिल दुखाया तो दूसरी तरफ उसने परम को भी रुला दिया जब घर में घुस्ते ही परम का सावना हरलीन से हो गया और घर में कुलवंत नाम लेने पर हरलीन ने परम को डाट दिया महर हरलीन का घुस्सा तो बढ़ता ही जा रहा है जिसे वो घर का महल बिगारने पर तुली हुई है अब ऐसे में आप क्या करेंगी महर आपके जबे को सलाम है और हमें यकीन है कि इस मुश्किल घड़ी में भी सरब जीत आपका ही साथ देंगे और आने वाले बच्चे का खुले दिल से स्वागत करेंगे जिससे हरलीन की जबान अपने आप बंध हो जाएगी आज तक भी उरो